फ़र्स्ट टर्म एग्ज़ाम देने जा रहे हैं और अगर ये पांच गलतियां करने वाले हैं तो पहले ही मैं वार्न कर देती हूँ कि ऐसा कुछ भी आपको नहीं करना है। चाहे आपका फ़र्स्ट टर्म एग्ज़ाम हो या मेन एग्ज़ाम हो या फिर अगर आप बोर्ड का एग्ज़ाम देने जा रहे हो तो आपका प्री बोर्ड ही क्यों ना हो, कोई भी एग्ज़ाम क्यों ना हो बेटा, ये पांच गलतियाँ आपको नहीं करना है। अब मैम वो पांच गलतियाँ क्या हो सकती हैं, तो बस इसीलिए आज का मैं ये सेशन लेकर आई हूँ, तो जहाँ पर हम इन चीज़ों को डिस्कस करेंगे। तो hello students, this is Anamika Singh, welcome to Magnet Brains, जहां आज मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा वीडियो लेकर आई हूं, जहां पर हम जानेंगे, कई बार ऐसा होता है कि एग्जाम देने तो हम चले जाते हैं लेकिन कुछ ऐसी सिली Mistakes कर देते हैं जिसके कारण हमारा पेपर बिगड़ जाता है, ख़राब हो जाता है। और मैं नहीं चाहती कि मेरे प्यारे प्यारे बच्चों का ये पेपर ख़राब हो, इसीलिए आज का ये सेशन मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ। सो, इसे स्टार्ट करने के पहले थोड़ी सी जानकारी मैं आपको दे देती हूँ हमारे चैनल के बारे में। सो, बहुत ध्यान से सुनिएगा बेटा, यदि आप क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ में किसी भी क्लास में हैं, so Magnet Brains Hindi medium channel पर आप अपने सब्जेक्ट की क्लासेस अटेंड कर सकते हैं। किसी भी क्लास को देखने के लिए कोई कोर्स या आपको कोई पैकेज परचेस करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर मिलता है क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। ठीक है, तो अब मैम जल्दी से बता दीजिए कि वो पांच चीज़ें कौन सी हैं, वो पांच चीज़ें कौन सी हैं जिनके बारे में अगर हम बात करें वो हमें नहीं करना है। पहली चीज़ तो जैसे ही क्वेश्चन पेपर आपको मिले, है ना, जैसे ही क्वेश्चन पेपर आपको मिले, है ना, पहले तो मैं ये लिख दूं 5 Mistakes, यानी कि आपकी जो पांच गलतियां हैं। और सबसे पहली गलती तो यही कि जैसे ही क्वेश्चन पेपर आपको मिले उसे देखकर उछलने नहीं लगना है, खुश नहीं होना है। खैर ये गलती नहीं है, गलती ये है कि क्वेश्चन पेपर जब आपको मिलेगा, है ना, क्वेश्चन पेपर जब आपको मिलेगा, आपको क्वेश्चन पेपर को थोड़ा सा रीड करना है, क्वेश्चन पेपर को थोड़ा सा क्या करना है, पढ़ना है। ऐसा नहीं है कि आप क्वेश्चन पेपर को पढ़ने के लिए ज़रूरत से ज़्यादा टाइम दे दो या फिर आपने जैसे ही क्वेश्चन पेपर लिया और आप शुरू हो जाओ, ये आपकी पहली मिस्टेक हो सकती है। आपको करना यह है कि आपको क्वेश्चन पेपर लेना है, फटाफट से पहले तो उसे रीड करना है कि भाई अच्छा ठीक है, फर्स्ट पेज पे ये ये है, इतने एमसीक्यूज़ हैं, इतने फिल इन द ब्लैंक्स हैं, या जो जो चीज़ें आपके एग्जाम्स में हैं, इतने हमारे मैच द कॉलम है, यहाँ इतने अति लघुत्तरीय क्वेश्चन हैं, इतने लघुत्तरीय हैं, इतने दीर्घ उत्तरीय हैं, ठीक है, इनफ है। हमने एक मिनट पढ़ा, हमने दो मिनट, तीन मिनट पे तो कह रही हूँ पाँच मिनट का भी समय दे दो, लेकिन आपको क्या नहीं करना है तो क्वेश्चन पेपर रीड करना है, लेकिन बहुत ज़्यादा टाइम आपको इसमें नहीं देना है। और क्वेश्चन पेपर पहली बात तो रीड करना है, सबसे पहला पॉइंट। कुछ लोग लिया पेपर उठाया शुरू कर दिया, भाई देख तो लो कितना लेंदी है, कितनी देर में क्या क्या चीज़ें कवर करोगे, ये कौन देखेगा, ये तो आपका ही खुद का काम है ना। तो हमें ये चीज़ नहीं करनी है। अगर हम क्वेश्चन पेपर लेकर बैठे हैं तो पहले हमें उसे रीड करना है, और हाँ इसमें भी मैं बता दूं बहुत ज़्यादा देर तक नहीं करना है। तो पहली मिस्टेक तो हमें ये करने से बचना है, क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स को मैंने देखा है, मेरे मेरे जो क्लासमेट्स थे स्कूल में, वो लोग भी ये करते थे, जैसे ही पेपर आया बस शुरू हो गए करना। भाई तुमने टाइम मैनेज ही नहीं किया, अगर टाइम मैनेज नहीं करोगे लास्ट में तुम्हारा पेपर जो है वो मिस हो जाएगा, छूट जाएगा, है ना। तो ये गलती नहीं करना। और कुछ लोग पता है क्या करते हैं, बैठे लेकर बैठे रहते हैं, अच्छा ये क्वेश्चन मुझसे बनता है, ये क्वेश्चन मुझसे नहीं बनता है, फिर ये क्वेश्चन मुझसे बनता है, ये क्वेश्चन नहीं बनता है। आप अपना टाइम वेस्ट करते हो, आपको ये टाइम वेस्ट एग्जाम में नहीं करना है, ठीक है। समझदारी से काम लो भाई, आप बड़े हो चुके हो। और ये जो वीडियो है ना स्पेसिफिकली किसी एक पर्टिकुलर एग्जाम के लिए नहीं है, ये ओवरऑल सबके लिए, ठीक है। अगला पॉइंट, कुछ स्टूडेंट्स विशेष रूप से लड़कियां कुछ होती हैं जो क्या करती हैं ना, डेकोरेशन करने लगती हैं भैया, वो अपने आंसर शीट में डेकोरेशन करने लगती हैं। अब आप कहेंगे मैम क्या बात कर रहे हो, हम डेकोरेशन क्यों करेंगे? आप लोग तरह तरह के पेन्स का यूज़ करते हैं, बहुत ज़्यादा सजा सजा के लिखते हैं, नहीं लिखना है इतना सजा सजा के। आपको दो ही पेन यूज़ करने हैं, ब्लैक पेन हेडिंग के लिए एंड दूसरी चीज़ आपको ब्लू पेन यूज़ करना है अपने आंसर्स के लिए। उसमें आपको बहुत डेकोरेशन की ज़रूरत नहीं है। और कुछ महिलाएं जो हैं, कुछ महिलाएं तो नहीं, कुछ बच्चियां जो हैं, कृपया करके वहाँ फूल पत्ती से डेकोरेशन बिल्कुल भी मत किया करो, आप बहुत ज़्यादा टाइम कई बार दे देते हो। और कुछ लोग ना अपनी स्पीड को मेंटेन नहीं करते, एक और इशू है भाई, सारे इश्यूज लिख देते हैं फिर इकट्ठा चर्चा करेंगे, और वो इशू ये है कि अपनी स्पीड का ध्यान ही नहीं है। मतलब स्टार्टिंग में जब पेपर लिखने बैठे हैं तो लगे पड़े हुए हैं, ये गलती भी हमको नहीं करनी है। पहली चीज़ की चाहे वो लड़का हो चाहे वो लड़की हो, बहुत ज़्यादा सजा सजा के नहीं लिखना है। आपको डेकोरेशन कैसी करनी होगी, क्वेश्चन डाला, आंसर लिखा, that's it, है ना। और एक चीज़ और, स्पीड को मैंने बैलेंस करके चलना है एंड है ना, अभी सब एक एक एक्सप्लेन करूँगी, सारे पॉइंट लिख दूँ पहले तो। और आपको क्या करना होगा, क्वेश्चन नंबर मेंशन करना है केवल, only mention question, question number, यानी कि क्वेश्चन नंबर ही हम यहाँ पर क्या करेंगे, मेंशन करेंगे। सारे क्वेश्चंस आपको लिखने नहीं है, आपका बहुत ज़्यादा यहाँ पर क्या होगा, टाइम वेस्ट होगा, है ना, बहुत ज़्यादा आपका क्या होगा, टाइम वेस्ट होगा। तो ये कुछ मेन चीज़ें जो है अभी पहले इस पे चर्चा करते हैं, फिर सबसे लास्ट वाला इंपॉर्टेंट पॉइंट बताऊंगी, जिस पे तो मैं आपको बोल चुकी हूँ कि क्वेश्चन पेपर अच्छे से रीड करना है, इसी में ही अपना प्रॉपर टाइम मैनेज कर लो कि मैं इतने इतने देर पे ये करूँगा और इतने देर पे ये करूँगा। गलती क्या नहीं करनी है कि क्वेश्चन पेपर पता चला रीड नहीं किया और हो गए शुरू। दूसरी गलती ये नहीं करनी कि डेकोरेशन करने बैठ गए, डेकोरेशन हमको नहीं करनी है। दो तरीके के पेन यूज़ करने हैं, एक ब्लू पेन और एक ब्लैक पेन, और दोनों को बहुत फैला फैला के भी नहीं लिखना है, बिल्कुल अरेंज्ड तरीके से लिखना और स्पीड का ध्यान रखना है। कई बार ऐसा होता है कि जब हम डेकोरेशन करने में लगते हैं या पहले हमने हेडिंग डाली, ठीक है, फिर उसके बाद हम क्वेश्चन को पूरा लिखने बैठ गए। क्यों लिखोगे क्वेश्चन पूरा? आप केवल क्वेश्चन नंबर डालो, है ना, कि मेरा ये क्वेश्चन नंबर वन है, इसका ये एमसीक्यू है, इसका फर्स्ट आंसर ये होगा, इसका सेकंड आंसर होगा, इसका फोर्थ होगा, इसका थर्ड होगा, जो भी आपको आंसर लग रहा है वो मेंशन करो। क्वेश्चन लिख के टाइम वेस्ट नहीं करना है, ठीक है।
नेक्स्ट भाई स्पीड का ध्यान रखना है। कुछ स्टूडेंट्स जो हैं स्टार्टिंग के जो घंटे होते हैं, एक घंटे दो घंटे, बड़े स्लोली चलते हैं ताकि उनकी राइटिंग सुंदर रहे। बहुत अच्छी बात है, राइटिंग का ध्यान रखना है स्कूल में, ये गलत नहीं है। लेकिन मैं आपको बताना चाहती हूँ कि राइटिंग के अलावा स्पीड का भी ध्यान रखो। पता चला कि तुम्हारे जो लास्ट के लॉन्ग आंसर्स हैं वही मिस हो जाएं, लास्ट के जो लॉन्ग आंसर्स हैं वही मिस हो जाएं, समझ रहे हो, वो हमें नहीं करना है। इसलिए स्पीड क्या होनी चाहिए आपकी, बैलेंस्ड होनी चाहिए। स्पीड में किसी तरीके का कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होना चाहिए ताकि आप पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर एटलीस्ट क्या कर सको, अटेम्प्ट कर सको, ठीक है। तो ये चार इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है वो आपको फॉलो करने ही होंगे। एंड लास्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट कि मैम पेपर में और क्या नहीं करना है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ भाई चीटिंग नहीं करनी है। पेपर में क्या नहीं करना है तो चीटिंग नहीं करनी है। कुछ स्टूडेंट्स अगर कुछ स्टूडेंट्स अगर इस चीटिंग के भरोसे जा रहे हैं ना, तो ध्यान से सुन लीजिए, आपको चीटिंग नहीं करनी है। आप जितना आता है ना लिख के आ जाना, लेकिन रिक्वेस्ट है आपसे कि आप अभी से ये हैबिट मत डालो। तभी तो मैं कह रही हूँ कि exam me ye 5 गलतियाँ नहीं दोहराना चाहिए। अब क्या होता है, कुछ स्टूडेंट्स की मेरा फ्रेंड जो है उसका रोल नंबर मेरी ही क्लास में आएगा, आधा वो पढ़ लेगा आधा मैं। पॉसिबिलिटी है कि ये चीज़ कल को अगर उसकी जॉब लग गई तो वो आधी सैलरी आपको देगा क्या, उसके अगर बोर्ड में अच्छे मार्क्स आए तो आधे मार्क्स आपको देगा क्या। ओवरऑल अगर देखा जाए तो अभी तो तुम सब कर लोगे, लेकिन आने वाले टाइम में वो कहीं ना कहीं तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा नेगेटिव हो जाएगा। तो एक रिक्वेस्ट है कि ऐसा करना है तो फिर भाई कोई मतलब नहीं है पेपर देने का, अभी से सुधर जाओ। बहुत कम उम्र है हमारी, आ, हमारी नहीं सॉरी तुम्हारी, कि अगर तुम सिक्स क्लास में हो, सेवन्थ में हो, एट्थ में हो, नाइन्थ में हो, टेंथ में हो, ये तुम्हारा फ़र्स्ट Term Exam है। अगर यहाँ पे अगर गलती ये वाली नहीं करोगे, चीटिंग की आदत नहीं डालोगे तो आगे के लिए अच्छा होगा, है ना। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें, वैसे तो और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। कुछ लोग जो है वो बार बार जो है एम सी क्यूज़ के चक्कर में रहते हैं कि मुझे कहीं से पता चल जाए, तो बाहर वॉशरूम चले जाते हैं, बार बार वॉशरूम जाते हैं, उसका दोस्त निकला तो भाई वो भी निकल गया। टाइम वेस्ट मत करो और कोशिश ये करो कि पूरे क्वेश्चंस अटेम्प्ट करो, भले ही थोड़ा सा लिखो लेकिन पूरे क्वेश्चंस अटेम्प्ट करो। एक चीज़ और, मान लेते हैं कि किसी क्वेश्चन में आपको ज़्यादा आंसर आ रहा है ना, इन पांच के अलावा और भी सारी चीज़ें डिस्कस कर लेती हूँ, लेकिन ये पांच चीज़ों का तो मेनली ध्यान रखना है। अब कई बार ऐसा होता है कि जैसे स्पीड की ही अगर मैं बात कर रही हूँ तो फॉर एग्जांपल आप अति लघुत्तरी में कोई क्वेश्चन लिख रहे हैं या लघुत्तरी में, आपको उसका आंसर बहुत अच्छे से आता है कि आप आराम से उसमें लॉन्ग का भी आंसर लिख सकते हो, एक एक पेज लिख सकते हो। आप लगे पड़े हो लिखने के लिए, नहीं करना है, जितना पूछा है भाई उतना आंसर दो। जैसे कई बार ऐसा होता है ना कि हम किसी के सामने खड़े होते हैं तो हमें थोड़ा समझना चाहिए कि सामने वाले ने जितना पूछा उतना ही आंसर दे, फालतू में ना बोले। तो वो चीज़ यहाँ पर भी एप्लीकेबल है। आपको ज़बरदस्ती इसमें आंसर्स नहीं लिखने, जितना पूछा है उतना ही लिखो। अति लघुत्तरी में अति लघुत्तरी का, लघुत्तरी में लघुत्तरी का और दीर्घोत्तरी में दीर्घोत्तरी का, ठीक है। तो ये बेसिक चीज़ें हैं, इनका ध्यान रखना इंपॉर्टेंट होता है।
ना चीटिंग करो, ना चीटिंग करवाओ। चीटिंग करने से क्या होता है, टाइम वेस्ट होता है। चीटिंग करने से क्या होता है, टाइम वेस्ट होता है। और हमारे पास इतना टाइम है नहीं कि हम अपने टाइम को क्या करें, वेस्ट करें, है ना। एग्ज़ाम ही एक ऐसा समय होता है, मान लो कि आप अपने फ्रेंड के भरोसे बैठे हो कि ये एग्ज़ाम में मेरी हेल्प कर देगा और उसने तुम्हें धोखा दे दिया, उसने तुम्हें देखा ही नहीं वहाँ पर, फिर तो तुम्हारा पूरा एग्ज़ाम ख़राब होगा। अब ये मत कहना भाईचारा है मैम, मेरी फ्रेंड तो बहुत अच्छी हेल्प करेगी। मैंने बोला ना, आज अगर कर भी देगी ना, आने वाले टाइम में नहीं करेगी, ये स्टैम्प पेपर पे लिख के देने को रेडी हूँ मैं। तो कृपया करके ना इतना भी ब्लाइंड ट्रस्ट मत करो, अपना खुद देखो। अभी छोटे हो, जैसे जैसे धीरे बढ़ोगे ना, मान लो आपके उससे ज़्यादा नंबर आ गए ना, तो जेलिसी की फीलिंग आने लगेगी। फिर हो सकता है कि वो आपका आने वाले टाइम में ना बताए, जो कि वो सच में नहीं बताएगा या बताएगी, जो भी वो हो सकते हैं, ठीक है। तो ये कुछ पाँच पॉइंट्स थे, उम्मीद करती हूँ कि ये चीज़ आपको अच्छे से क्लियर हो गई होगी, समझ में आ गई होगी। और किस टॉपिक पे आप वीडियोस चाहते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से ज़रूर बता दीजिएगा। कैसी लगी ये वीडियो ये भी मुझे बताइएगा। और मैंने बहुत कम समय में ज़्यादा चीज़ें बताई हैं, ताकि मैं चाहती हूँ कि आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो। बहुत अच्छे से पढ़ाई करो, बहुत अच्छे से रिवीजन करो। हमेशा मैं ये बोलती हूँ कि ऐसा करना है वैसा करना है, आज मैं बोल रही हूँ कि ये नहीं करना है। इन चीज़ों से हमें क्या करना है भैया, बचना है, ठीक है। बाकी मिलेंगे अब हम हमारे Next Video में, जहां आगे की कहानी मैं आप सभी से डिस्कस करूंगी। लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी कर दीजिएगा। इसी के साथ साथ मैं आपको बताना चाहती हूँ कि मैग्नेट ब्रेन्स के कुछ अदर प्लेटफॉर्म्स भी हैं जहां आप जुड़ सकते हैं, जैसे Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp. YT पर बेटा आप मेरे सेशंस ले सकते हैं, एप्लीकेशन के थ्रू भी मुझसे जुड़ सकते हैं और वेबसाइट के थ्रू जुड़कर भी आप मेरी क्लासेस अटेंड कर सकते हैं। और ये है हमारे हिंदी इंग्लिश मीडियम के टॉप कोर्सेज, जहां cbse board, Delhi board, bihar board, UP board, mp board, Rajasthan board, Vedic maths, crash course, spoken English, ये सब कुछ करवाते हैं हम कवर। तो और किस टॉपिक पे आप वीडियोस चाहते हैं मुझे ज़रूर बताइएगा। मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you class.